Even का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Even का मतलब होता है सम, यानी कि जो संख्या दो से भाग होती है उसे हम Even कहते हैं। तो Even का अपोजिट हो सकता है odd, यानी कि विषम। ओ डबल डी odd, यानी कि जो संख्याएं दो से भाग नहीं होती उन्हें हम odd कहते हैं। तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं the numbers four six and eight are even, यानी कि चार छः और आठ जो है वो सम है। इसका उल्टा हम कह सकते हैं the numbers three five and seven are odd, यानी कि संख्या तीन पाँच और सात जो है वो विषम संख्याएं हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।